और एक तरफ एनडीए के कुछ लोगों ने, बीजेपी ने तोड़ा Mukesh Sahani जी के पार्टी को और आरजेडी ने AIMIM के विधायकों को तोड़ा। तो कहीं ना कहीं दोनों पार्टियां तो वही काम कर रही हैं।
दोनों पार्टियों का दर्द एक है।
कमज़ोर हमारा दर्द अगर एक है तो दर्द देने वालों का भी तो सुनिए। हर पार्टी अपने गठबंधन के लिए अपने पार्टी के कार्यकर्ताओं को मजबूत करने का प्रयास कर रहा है। उसी कड़ी में हम लोग की मुलाकात हुई और निश्चित रूप से अगर Mukesh Sahani जी एक मजबूत नेता हैं सहनी समाज के, अगर आरजेडी से सम्मान उनको मिलता है तो उधर जा सकते हैं या एनडीए, वो उनका विषय है। लेकिन हम लोगों ने अपने प्रस्ताव को रखा कि भाई आप एक समाज का नेतृत्व करते हैं, सहनी समाज के कुछ वर्ग को निश्चित रूप से आरक्षण का लाभ मिलना चाहिए। मुस्लिम समाज में भी कुछ ऐसे समाज जो बहुत गरीब तबके के हैं उनको भी आरक्षण का लाभ मिलना चाहिए। ऐसा है कि पाँच सीट आया था और मैं आपको लिख के देता हूँ कि पच्चीस विधायक हमारे कम से कम होंगे। लक्ष्य पचास का है, लेकिन पच्चीस के नीचे अगर चला जाएगा तो आप जो बोलिएगा मैं आपको जो है गिफ्ट के रूप में करने को, हर जाने के रूप में करने को तैयार हूँ। और दूसरी बात, कोई ऐसा विधानसभा उठा लीजिए आप, अभी बाई इलेक्शन होने जा रहा है चार सीटों पे, बेलागंज में साठ हज़ार मुसलमान हैं, इमामगंज में पचपन हज़ार मुसलमान हैं, तरारी में लगभग पैंतीस से चालीस हज़ार मुसलमान हैं, रामगढ़ पैंतीस से चालीस हज़ार मुसलमान हैं।
नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. ये तस्वीर देखिए, Mukesh Sahani के साथ बैठे हुए हैं Rana Ranjit Singh और इन्होंने Facebook पोस्ट किया है कि ऊपर अल्लाह नीचे मल्लाह, और ये कॉम्बिनेशन अगर bihar की पॉलिटिक्स में हो जाता है तो कहीं ना कहीं फ़ायदा होगा। इस वक्त खुद Rana Ranjit Singh हैं जो कि AIMIM के जो है वो पार्टी में हैं और बीते जो लोकसभा है वो शिवहर से इन्होंने लड़ा था। Mukesh Sahani से मुलाकात करने के लिए, गठबंधन को लेकर कोई बातचीत करने का जो इशारा आप Facebook के जरिए कर रहे हैं?
देखिए, एक आप हाइपोथेटिकल सिचुएशन कह सकते हैं, चूँकि अभी रणनीतिक रूप से कुछ बातें बोलना जल्दीबाजी होगी।
हम्म।
निश्चित रूप से हर पार्टी अपने आप को कैसे मजबूत करे, आने वाले विधानसभा चुनाव वो नवंबर में होगा कि फरवरी में होगा, ये भी एक रहस्य है।
हम्म।
और आने वाला विधानसभा का जो चुनाव होगा और जो उसका रिजल्ट आएगा वो उससे भी बड़ा रहस्य होने जा रहा है। कोई दो पार्टियां भी मिलकर के सरकार बनाने नहीं जा रही हैं जिस तरह का परिस्थिति बन रहा है। कई विकल्प, तीसरा विकल्प के रूप में आप जनसुराज को बोलिए या कोई नए और पार्टी का कॉम्बिनेशन हो, चार पांच बड़े पार्टी या बड़ा कॉम्बिनेशन चुनाव लड़ने जा रहा है और बहुमत केवल दो बड़ी पार्टियां भी मिलकर के नहीं बना पाएंगी, तो एक अलग रहस्यमय रिजल्ट आने जा रहा है।
हम्म।
तो उसको लेकर के गठबंधन का दौर चल रहा है। सब लोग अपनी अपनी पार्टी को लेकर के कैसे किस गठबंधन में बेहतर उनको सम्मान मिल सके, टिकट मिल सके, उस कड़ी में हम लोग की भी मुलाकात हुई थी और एक सिचुएशन को लेकर के हम लोगों ने चर्चा किया था कि वो गठबंधन किस तरीके से और कितना मजबूत हो सकता है। एम स्क्वायर की बात अगर आप करते हैं, मुस्लिम भाइयों का और सहनी समाज का बड़ा वोट बैंक है दोनों पार्टियों में, और साथ साथ दलित का भी हम लोग का जय भीम जय मीम का हमारा नारा हम लोग बुलंद करते हैं इस पार्टी में। तो निश्चित रूप से अगर एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन ही मानते हैं तो एक मजबूत विकल्प के रूप में ये तैयार हो सकता है।
हम्म। हम्म। चलिए, आपने ये नहीं कहा कि ये बस एक कटसी सॉल कटसी कॉल थी, बस ऐसे ही मिलने के लिए गए थे, औपचारिक मुलाकात आपने नहीं माना। आपने ये बताया हमें कि मुलाकात हुई है और राजनीति के संदर्भ में ये मुलाकात हुई है। तो आपको यहाँ से क्या लग रहा है कि जब bihar विधानसभा के चुनाव होंगे तो कुछ भी हो सकता है, और कुछ भी वाली परिस्थिति में आप पहले ही से Mukesh Sahani से बात कर लेना चाहते थे?
बिल्कुल, और वो उन उधर से भी जो है हम लोगों की बातचीत पहले भी हुई थी। पहले भी जब हम पांच विधायक थे, AIMIM का भी पांच विधायक था, Mukesh Sahani जी के भी पांच विधायक थे, और सभी दोनों पार्टियों के विधायकों को तोड़ा गया।
हम्म।
और एक तरफ एनडीए के कुछ लोगों ने, बीजेपी ने तोड़ा Mukesh Sahani जी के पार्टी को, और आरजेडी ने AIMIM के विधायकों को तोड़ा।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं दोनों पार्टियां तो वही काम कर रही हैं।
दोनों पार्टियों का दर्द एक है।
कमज़ोर हमारा दर्द अगर एक है तो दर्द देने वालों का भी तो सुनिए। अगर आरजेडी कहती है कि भाई हॉर्स ट्रेडिंग होता है, चाहे लोटस ऑपरेशन चलता है बीजेपी में, तो आपने क्या किया?
हम्म।
आपने भी तो एक कमज़ोर पार्टी को एक, आप कहते हैं कि भाई मैं मुस्लिम समाज की चिंता करता हूँ, तो एक मुस्लिम समाज का ही नेतृत्व मजबूत अगर हो रहा था तो आपको तोड़ने की क्या ज़रूरत थी? आपने उस पार्टी को क्यों तोड़ा?
हम्म।
तो कहीं ना कहीं चोट खाए हुए लोग तो हम लोग निश्चित रूप से हैं, और जिन्होंने चोट दिया है वो कहते हैं कि भाई हमें भी लोग परेशान करते हैं, तो आपने भी तो लोगों को परेशान किया, आपने भी तो किसी की पार्टी को तोड़ा। तो निश्चित रूप से एक अच्छा विकल्प के रूप में हम लोग तैयार कर सकते हैं। बाकी परिस्थितियाँ क्या होंगी, हर पार्टी आप देख रहे होंगे सदस्यता अभियान में अपनी मजबूती से काम कर रही है, और हर पार्टी चुनाव के लिए तैयारी मोड में है।
हम्म।
चाहे नवंबर की बात करें, चुनाव आयोग भी झारखंड गया, महाराष्ट्र गया, महाराष्ट्र का चुनाव का घोषणा होने जा रहा है, बाई इलेक्शन के चुनाव का घोषणा अगले दस दिन पंद्रह दिन में हो जाएगा, और साथ ही साथ विधानसभा का चुनाव फरवरी में हो, इसकी प्रबल संभावनाएं बढ़ती जा रही हैं। तो हर पार्टी अपने गठबंधन के लिए अपने पार्टी के कार्यकर्ताओं को मजबूत करने का प्रयास कर रहा है। उसी कड़ी में हम लोग की मुलाकात हुई, और निश्चित रूप से अगर Mukesh Sahani जी एक मजबूत नेता हैं सहनी समाज के, अगर आरजेडी से सम्मान उनको मिलता है तो उधर जा सकते हैं या एनडीए, वो उनका विषय है। लेकिन हम लोगों ने अपने प्रस्ताव को रखा कि भाई आप एक समाज का नेतृत्व करते हैं, सहनी समाज के कुछ वर्ग को निश्चित रूप से आरक्षण का लाभ मिलना चाहिए। मुस्लिम समाज में भी कुछ ऐसे समाज जो बहुत गरीब तबके के हैं उनको भी आरक्षण का लाभ मिलना चाहिए। तो हम लोग की लड़ाई लगभग एक है, गरीबों की लड़ाई हम लोग लड़ते हैं। तो भविष्य में अगर हम एक गठबंधन के रूप में बन सके तो इसकी संभावनाएं बिल्कुल हैं, और संविधान में ये हर कोई कर सकता है, इसमें कोई रोक टोक नहीं है।
हम्म। पहली बात आपने कही कि फरवरी में चुनाव हो सकते हैं। वैसे भी ये वक्त जो है वो bihar की सियासत में सदस्यता अभियान चलाने का है। बीजेपी वाले भी चला रहे हैं, आरजेडी वाले भी चला रहे हैं, और आपकी पार्टी AIMIM भी जो है वो सदस्यता अभियान चला रही है। क्या लक्ष्य है सदस्यता अभियान को लेकर, थोड़ा ये विस्तार से बताएं।
देखिए, पहली बार हमारी पार्टी, हम लोगों ने ऑफलाइन लगभग पाँच लाख सदस्य बनाए हुए हैं पहले से, और जबकि केवल सीमांचल की बात मैं कर रहा हूँ, और सीमांचल के बाहर तो हम कभी आए ही नहीं थे। पहली बार लोकसभा का चुनाव patna से हम लड़े, शिवहर से लड़े और काराकाट से लड़े, गोपालगंज से लड़े। तो पहली बात तो हमने तमाचा लोगों को मारा कि लोग जो कहते हैं कि ये मुसलमान की पार्टी है, तो इसमें से 50 परसेंट से अधिक टिकट जो है वो हिंदू के लड़के को मिला। मैं भी, मुझे भी मौका मिला शिवहर से। अखिलेश्वर शर्मा जी को भूमिहार समाज से, उनको महाराजगंज से मिला, काराकाट से मिला, सहनी समाज की प्रियंका चौधरी जी को मिला, मांझी समाज के गोपालगंज से टिकट मिला। तो ये हम लोगों ने जो है इस चुनाव में पहली बार सीमांचल से बाहर निकले हैं और ऑफलाइन मेंबरशिप को अब डिजिटल मोड में लेकर के ऑनलाइन मेंबरशिप कर रहे हैं और टारगेट हम लोगों ने 10 लाख ऑनलाइन मेंबर का रखा है। तीन महीने का ड्राइव हम लोग चला रहे हैं और उसके बाद अलग अलग डिपार्टमेंट का गठन करेंगे, IT cell बनेगा और भी कई चीज़ें जो हर पार्टियों को आज के ज़माने में किया जाना चाहिए, हम लोग उस काम को कर रहे हैं। हमारे प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल ईमान साहब लगातार इसको लेकर के सदस्यता अभियान में जगह जगह हर ज़िले में अपना भ्रमण कर रहे हैं। हम लोगों ने एक कैंपेन भी चलाया है कि अगर कोई व्यक्ति अकेले 500 मेंबर दिन ओवैसी साहब से मिलाने हैदराबाद में दारुसलाम लेकर के जाएंगे और हैदराबाद की बिरयानी भी उनको खाने का मौका मिलेगा।
हम्म। हम्म, मतलब बिरयानी ऑफर कर रहे हैं, 500 मेंबर बना बनाइए और बिरयानी खाइए।
अपने कार्यकर्ताओं का उत्साह बढ़ाने के लिए ऐसे कई हम लोगों ने अप्रिसिएशन को रखा है।
हम्म,
उनको अच्छा पद से लेकर के, चिट्ठी से लेकर के, उनके अप्रिसिएशन से लेटर लेटर को लेकर के साथ साथ हम लोग भ्रमण का भी कार्यक्रम, ताकि टीम बॉन्डिंग, एक टीम का बॉन्डिंग एक्सरसाइज भी मजबूत हो सके, तो ये इसके तहत हम लोगों ने हैदराबाद ले जाने का भी प्रोग्राम रखा है।
बिल्कुल। चलिए, करने भी चाहिए। एक सवाल मेरे जहन में इस वक्त ये आ रहा कि ठीक है, आपने अपने तरफ से जो है वो Mukesh Sahani से मुलाकात की है, आधे घंटे की बातचीत भी हुई, तस्वीरें भी हैं, Facebook पर आप इसका जिक्र भी कर रहे हैं, लेकिन आपने अपने तरफ से जो भी ऑफर दिया दे दिया, लेकिन बीते विधानसभा 2020 में क्या हुआ था, उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी के साथ आप लोगों ने चुनाव लड़ा, आपकी पार्टी को पाँच सीट आती है और जहाँ जहाँ उनकी पार्टी के जो उम्मीदवार लड़े थे वहाँ आप लोग अपने खेमे वाला वोट ट्रांसफ़र नहीं करवा पाए थे। कहने का तात्पर्य है कि उपेंद्र कुशवाहा को जो भी वोट आया उनको अपने बलबूते पे आया, AIMIM का वोट वहाँ पर जुड़ नहीं पाया। तो अगर Mukesh Sahani वाला कॉम्बिनेशन जो आप खड़ा करने की कोशिश करना चाहते हैं bihar में, तो क्या आपको लगता है मुसलमान वोट करेंगे उनके उम्मीदवार को?
देखिए, पहली बात तो ये है कि हम लोग अपना काम करते हैं और निकलते हैं, हम उसकी चर्चा नहीं करते हैं। उपेंद्र कुशवाहा जी मजे हुए राजनीतिज्ञ हैं, कई पार्टियों में इधर उधर आना जाना लगा रहता है उनका, तो वो उसको भजाने का काम किया।
हम्म,
हम लोगों ने चुपचाप अपना काम किया है।
हम्म,
अगर उपेंद्र कुशवाहा जी ईमानदारी से अपने दिल पे हाथ रख के बोलें तो जो वोट आया था, जिसका वो अपने आप को कैलकुलेट करके अपने को अब भारी बनाने का उन्होंने प्रयास किया, सच्चाई वो नहीं है। हर जगह पे बिल्कुल जमा खान साहब चुनाव जीते, उस उनके साथ भी हमारा गठबंधन था, आपको इसकी जानकारी नहीं होगी, तो इसकी बात भी कोई नहीं करता।
आपके वोट क्या है? हाँ, बीएसपी, हाँ हाँ, नहीं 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 है, बीएसपी के साथ भी गठबंधन था, हाँ बिल्कुल।
आप चले जाइए चैनपुर में, कुछ इलाके में मैं गया था, अभी एक खान खां में हमारी बैठक थी, वो दीवानगी है असद असदुद्दीन ओवैसी साहब को लेकर के कि वो पूरा गांव का एक एक आदमी ने कहा कि भाई हमने AIMIM की वजह से जमा खान साहब को वोट दिया था।
हम्म, तो चैनपुर में हरा दीजिएगा जमा खान को इस बार।
देखिए, वो परिस्थितियां अलग हैं और अब अभी हम लोग संगठन को मजबूत कर रहे हैं। तो उपेंद्र कुशवाहा जी की जो आपने बात कही है, हम लोग उसको भजाने का काम नहीं करते हैं। हमारे प्रदेश अध्यक्ष इतने ईमानदार आदमी हैं, अख्तरुल ईमान साहब, करोड़ों का ऑफर मिला, जो मंत्रालय चाहिए वो उनको देने का प्रयास किया गया, लेकिन वो व्यक्ति नहीं टूटा।
तो हम लोग उस सिद्धांत के लोग हैं। और सच्चाई ये है कि उपेंद्र कुशवाहा जी का वोट उसमें बहुत कम है, उसमें AIMIM का वोट हर जगह है, क्योंकि जो भी नौजवान खास करके पैंतीस चालीस के जो नीचे हैं, जो दीवाने हम लोग कहते हैं, हमारे पार्टी में कार्यकर्ता कम है, हमारे पार्टी में दीवाने हैं, मजलिस के दीवाने के रूप में, असदुद्दीन ओवैसी साहब के दीवाने के रूप में, और अपनी क़यादत के लिए लड़ने वाले लड़के। मैं चुनाव लड़ा हूँ, मैं इस पार्टी की ताकत को जानता हूँ। लोकसभा में मोदी का मामला था और विधानसभा में उन्होंने वादा भी किया है, और मैं जानता हूँ कि इसलिए मैं इस पार्टी में आज भी बना हुआ हूँ। लोगों ने ये कयास लगाया था कि भाई आप चुनाव लड़ने के लिए केवल इस पार्टी में गए हैं, फिर पार्टी आप छोड़ दीजिएगा, लेकिन उससे और ताकत और उतनी शिद्दत से मैं मेहनत कर रहा हूँ इस पार्टी को मजबूत करने में, क्योंकि मुझे मालूम है एक हिंदू के बेटा होने के बावजूद मुझे इस पार्टी की ताकत को मैं समझ चुका हूँ। आप अगर बात करते हैं चिराग पासवान जी की तो चार परसेंट ही है ना, और अगर मुस्लिम समाज की बात करते हैं सत्रह परसेंट मुसलमान अगर हैं तो आधे भी अगर हमारे पास हैं तो हम आठ और नौ परसेंट पे हैं।
लेकिन मुसलमान तो वोट करेंगे एम वाई वाली पार्टी आरजेडी को ही, कितना तोड़ पाएगा?
बिल्कुल नहीं होगा। देखिए, ऐसा है कि ये विधानसभा का माहौल अलग होता है। अगर लोकसभा में अगर आरजेडी को मुसलमान का वोट मिला है तो उसमें तेजस्वी जी का कोई उस, उसमें उनकी ताकत या उनकी क्वालिटी नहीं है, मोदी के खिलाफ वोट दिया गया था। लेकिन विधानसभा में वैसी बात नहीं है। और आप देख रहे होंगे तेजस्वी जी के बगल में हमेशा दो मुसलमान नेता दिखते हैं। कोई फ्रेम, आप तो पत्रकार हैं, आप या तो फातमी साहब दिखते हैं, चाहे हमारे एक और जो मुस्लिम समाज के हमारे नेता हैं, सीनियर नेता हैं, वो कोई ना कोई मुस्लिम नेता दिखता है। पहले ऐसी बात नहीं थी, अब लगातार मुसलमान के नेताओं की बैठक भी होती है।
हाँ।
और सबसे बड़ा एग्जाम्पल शहाबुद्दीन साहब के परिवार जिसको दरकिनार करके बैठे हुए थे, अब उनकी कद्र कर की जा रही है, उनको बुलाया जा रहा है, उनसे मिला जा रहा है, उनके शर्तों पे मिला जा रहा है, वो जहाँ मिलना चाहते हैं वहीं वो अब उनको आना पड़ रहा है। तो ये बदलाव नज़र नहीं आ रहा है आपको?
हम्म।
ये आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आरजेडी इस बात को जान चुकी है और आरजेडी के कई विधायकों के साथ उठना बैठना होता, हर एक विधायक चिंतित है कि अरे भाई मुसलमान इस बार हमारे साथ नहीं है। उसमें एक जगाने में, मुस्लिम समाज को जगाने में जनसुराज की भी अहम भूमिका है और हम लोग तो लगातार इस काम को कर रहे हैं। और ये मुसलमान समाज जिस दिन जाग जाएगा तो ये जो अपनी गुलामी जो है आरजेडी के लिए कर रहा था, वो गुलामी की जंजीरें तोड़ेगा और कहीं ना कहीं वो AIMIM की तरफ जाएगा, बड़ा हिस्सा, और छोटा मोटा हिस्सा जनसुराज की तरफ भी जाएगा।
एक आखिरी सवाल है कि आरजेडी वाले, देखिए आपने कहा कि आप कई विधायकों के साथ बैठते हैं, ठीक है बैठते होंगे, आरजेडी वाले लोग भी कहते हैं दबी जुबान में AIMIM के बारे में कि पाँच सीट पिछले बार आ गया था, इस बार नहीं आ पाएगा। आपने भी ये चर्चाएं सुनी होंगी।
देखिए, ऐसा है कि पाँच सीट आया था और मैं आपको लिख के देता हूँ कि पच्चीस विधायक हमारे कम से कम होंगे।
हम्म।
लक्ष्य पचास का है, लेकिन पच्चीस के नीचे अगर चला जाएगा तो आप जो बोलिएगा मैं आपको जो है गिफ्ट के रूप में करने को, हर जाने के रूप में करने को तैयार हूँ। और दूसरी बात, कोई ऐसा विधानसभा उठा लीजिए आप, अभी बाई इलेक्शन होने जा रहा है चार सीटों पे, बेलागंज में साठ हज़ार मुसलमान हैं, इमामगंज में पचपन हज़ार मुसलमान हैं, तरारी में लगभग पैंतीस से चालीस हज़ार मुसलमान हैं, रामगढ़ पैंतीस से चालीस हज़ार मुसलमान हैं।
हम्म।
तो आपको क्या लगता है हर जगह अगर AIMIM मजबूती से लड़ती है तो चुनाव जीत नहीं भी पाएगी तो भी पंद्रह से बीस हज़ार वोट हम लेकर के आएंगे। तो ये आपको दिखा देंगे। और साथ में मैं ये भी बाकी पार्टियों को भी जो है उसमें आमंत्रित करना चाहता हूँ कि सेमीफाइनल के तरीके से ये उपचुनाव होने जा रहा है।
तो कहीं ना कहीं आप, हमारी ताकत ये है कि हम हर विधानसभा से, आज की डेट में अगर कल चुनाव हो जाए तो हर विधानसभा से 10 से पंद्रह हज़ार हमारे वोटर आज हैं। उपेंद्र कुशवाहा जी ने जो बजाया है वो अलग विषय है, हम वो काम नहीं करते हैं, लेकिन आप चले जाइए और अगला जो है, चूँकि सीमांचल से बाहर पहली बार हम निकले हैं, हर विधानसभा में पंद्रह हज़ार बीस हज़ार वोट AIMIM का है। और अगर हम लोग गठबंधन में नहीं अकेले भी लड़ते हैं तो 25 से 30 सीट लेकर के आएंगे, जो निर्णायक होगा, अगले सरकार किसकी बनेगी उसमें अहम भूमिका में हम रहेंगे।